अकलमंद मचली एक गाउम में छूटा तालाब था जिसमें बहुत मचलियां रहती थी एक मचली जिसका रंग नीला था इसकी वजह से उसका नाम नीली मचली पढ़ गया नीली मचली बहुत अपलमंद थी वो जो कोई भी काम करती बहुत सोच समझ कर करती थी एक दिन इस तालाब के पास दो मचली आये और एक मचली ने कहा ओ हो देखो तो कितनी सारी मचलियां हैं कल हम आएंगे और उन सब मचलियों को पकड़ कर ले जाएंगे ये बात नीली मचली ने सुन ली और वो जाकर दूसरी मचलियों को सुनाने लगी दूसरी मचलियां नीली मचली पर हंसने लगे और कहने लगे कि अगर तुम्हीं जाना है तो जाओ हम सब लेही रहींगे उसी रात अपल मंद मचली तालाब छोड़ कर छोटी जील के जरिया नदी में चली गई दूसरे दिन वो मचले आये और तालाब की सारी मचलियों को पकड़ कर ले गए अपल मंद मचली की बात ना सुन कर मचलियों को पचतावा हुआ और इस तरह से अपल मंद मचली बच इसलिए बच्चों हमेशा अपल से काम लो